Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूँ Gmail का पासवर्ड कैसे चेंज करते हैं। Gmail का पासवर्ड आप दो स्टेप्स में पूरा कर सकते हैं, मतलब चेंज कर सकते हैं। पहला, या तो आपका डिवाइस में पहले से वो ईमेल आईडी जो Gmail में है वो लॉगिन हो, तब आप विदाउट मोबाइल वेरिफिकेशन के या ओटीपी के चेंज कर सकते हैं। या अदरवाइज़ आपका और एक आता है जो मोबाइल ओटीपी पे वेरिफिकेशन लेके चेंज होता है। तो अब हम ऐसे ही चेंज कर रहे हैं पासवर्ड। तो चलिए, अगर आपका Gmail ऐप नहीं है तो आप जाके गूगल से ले सकते हैं। मैं आज आपको बता रही हूँ Gmail ऐप से। तो यहाँ पे आप ओपन करते ही देख रहे हैं, जैसे यहाँ पे आइकॉन है, वहाँ पे क्लिक करते ही नीचे आपको शो हो रहा होगा मैनेज योर गूगल अकाउंट के ही के। वहाँ पे आप सिंपली क्लिक करेंगे। सिंपली क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं बहुत सारे यहाँ पे इंफॉर्मेशन है। आपको जाना है, जैसे यहाँ पे होम है, आप अपने वर्टिकल में इसको अगर ड्रैग करते जाएंगे, यहाँ पे आपको दिख रहा है सिक्योरिटी के के। इस सिक्योरिटी पे आप क्लिक करते ही आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे आ रहा है साइनिंग इन टू गूगल। उसके बाद आ रहा है पासवर्ड। पासवर्ड यहाँ पे दिखाई दे जाएगा आपने कितनी दिनों पहले यहाँ पे चेंज किया है। मेरा ट्वेंटी सितंबर दिखा रहा है। यहाँ पे चेंज करने के बाद आप देख सकते हैं पासवर्ड डालने के लिए कह रहा है, मगर हमें पासवर्ड नहीं डालना है, यहाँ पे फॉरगॉट पासवर्ड लिखना है क्योंकि हमें चेंज डाल चेंज करना है अपना पासवर्ड। यहाँ पे एंटर पासवर्ड मांग रहा है, आप ट्राई करेंगे ट्राई अनदर अनदर वे में। यहाँ पे क्रिएट पासवर्ड पर ऑप्शन आ गया। इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जो मैं पासवर्ड चेंज कर रही हूँ, ये Gmail आईडी मेरे डिवाइस में, इस वाले डिवाइस में ऑलरेडी मैंने साइन इन कर रखा था, इस वजह से ये कोई भी ओटीपी या वेरिफिकेशन कोड नहीं मांग रहा है। अगर ये दूसरे फ़ोन में होता तो ये वेरिफिकेशन कोड ज़रूर मांगता। तो सेव पासवर्ड पे आप क्लिक करेंगे तो पासवर्ड आपका सेव हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं success you have change your password. इसके बाद अगर वो दोबारा से लॉगिन का आपको ऑप्शन दे रहा है तो सिंपली आप लॉगिन कर लीजिएगा। आपका ईमेल आईडी तो वहाँ पे शो होगा। न्यू पासवर्ड जो आपने डाला है वो आपको दोबारा डालना होगा, तो वहाँ पे आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा और ईमेल आईडी का पासवर्ड नया सेट हो जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. Don't forget to subscribe.